नमस्ते दोस्तों, हर हर महादेव। बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel easy life with Shikha में। दोस्तों, कल है चंद्र ग्रहण यानी कि 8 नवंबर को। तो मैं आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाली हूँ कि ग्रहण कब से कब तक होगा, सूतक काल कब से प्रारंभ हो जाएगा, ग्रहण के समय क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ग्रहण का समय क्या होगा और ग्रहण से मोक्ष प्राप्ति कब होगी और ग्रहण के बाद घर की शुद्धि के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो में आखिरी तक बने रहिए। दोस्तों, साल 2022 में कार्तिक पूर्णिमा पर आखिरी चंद्र ग्रहण लगने वाला है। यह साल का दूसरा चंद्र ग्रहण होगा। भारत में चंद्र ग्रहण दिखने के कारण इसका सूतक काल मान्य होगा। 8 नवंबर को शाम के समय जैसे ही चंद्रोदय होगा, उसी समय चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा। यह चंद्र ग्रहण शाम छह बजकर उन्नीस मिनट पर खत्म हो जाएगा। 8 नवंबर मंगलवार को देश दुनिया में साल 2022 का आखिरी चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा, जो कि इस साल का आखिरी ग्रहण भी होगा। इस चंद्र ग्रहण में सूतक काल ग्रहण के शुरू होने के 9 घंटे पहले लगेगा। भारत में पूर्वोत्तर राज्यों में पूर्ण चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा। यह चंद्र ग्रहण कार्तिक पूर्णिमा पर देव दिवाली की तिथि पर लगेगा। आपको बता दें कि 25 अक्टूबर को लगा साल का आखिरी सूर्य ग्रहण भी दिवाली के अगले दिन पर कार्तिक अमावस्या तिथि पर लगा था। भारत में यह चंद्र ग्रहण शाम होते ही दिखाई देने लगेगा। आइए जानते हैं इस चंद्र ग्रहण से संबंधित सभी जानकारियाँ और इसके प्रभाव। मगर मैं आपको पहले बता देती हूँ कि चंद्र ग्रहण का समय होगा शाम चार बजकर तेईस मिनट से छः बजकर उन्नीस मिनट तक। मगर चंद्रोदय का जो समय है वो है शाम पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट, तो उसके बाद ही चंद्र ग्रहण देखने को मिलेगा। यह चंद्र ग्रहण साल का दूसरा चंद्र ग्रहण होगा। आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण का सूतक काल कितने बजे से शुरू होगा। वैदिक ज्योतिष गणना के अनुसार सूर्य ग्रहण होने पर सूतक काल ग्रहण के शुरू होने से 12 घंटे पहले, जबकि चंद्र ग्रहण होने पर 9 घंटे पहले सूतक शुरू हो जाता है। और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ग्रहण पर सूतक काल को शुभ नहीं माना जाता है। सूतक काल के दौरान पूजा पाठ और शुभ कार्य वर्जित होते हैं। 8 नवंबर को सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट से लेकर सूतक काल आरंभ हो जाएगा। सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट से सूतक काल प्रारंभ हो जाएगा और ग्रहण की समाप्ति के साथ खत्म हो जाएगा। आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, ग्रहण के समय ना तो खाना पकाया जाता है और ना ही खाया जाता है। ग्रहण के दौरान मंत्रों का जाप और ग्रहण के बाद गंगा जल से स्नान और दान किया जाता है। ग्रहण की समाप्ति होने पर पूरे घर में गंगा जल से छिड़काव किया जाता है। घर में अच्छे से झाड़ू पोछा वगैरह करके घर को शुद्ध किया जाता है। दोस्तों, आइए बात करते हैं चंद्र ग्रहण में क्या नहीं करना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान कभी भी कोई शुभ काम या देवी देवताओं की पूजा नहीं करनी चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान ना ही भोजन पकाना चाहिए, ना ही कुछ खाना पीना चाहिए। चंद्र ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को ग्रहण नहीं देखना चाहिए और ना ही घर से बाहर जाना चाहिए। सूतक काल से लेकर चंद्र ग्रहण तक तुलसी और दूसरे पेड़ पौधों को भी नहीं छूना चाहिए। चंद्र ग्रहण में क्या करें, अब हम इस बारे में बात करते हैं।
ग्रहण शुरू होने से पहले ही, यानी सूतक काल प्रभावी होने पर पहले से ही खाने पीने की सभी चीज़ों में और जो घर में हम पानी भर कर रखते हैं उसमें भी हमको तुलसी डाल देना चाहिए, जो हमारा पीने का पानी होता है। ग्रहण के दौरान अपने इष्ट देवी देवताओं के नाम का स्मरण करना चाहिए। ग्रहण के दौरान इसके असर को कम करने के लिए चंद्रमा से जुड़े हुए मंत्रों का जाप करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान विशेष सावधानी बरतनी चाहिए। गर्भवती महिलाओं को ना तो ग्रहण देखना चाहिए और ना ही ग्रहण के दौरान घर से बाहर जाना चाहिए। ग्रहण के दौरान अगर गर्भवती महिलाएँ सूर्य ग्रहण देखती हैं या फिर बाहर निकलती हैं तो गर्भ में पल रहे नवजात शिशु पर नकारात्मक असर पड़ता है। ज्योतिष के नज़रिए से ग्रहण के समय सूर्य और चंद्रमा पर बुरे ग्रह राहु केतु का प्रभाव सबसे ज़्यादा होता है। इस कारण से बच्चे की कुंडली में इन ग्रहों से संबंधित कोई ना कोई दोष हो सकता है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाएँ बाहर जाने से बचें। तो दोस्तों, आज का वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने जा रही हूँ। वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी।